हेलो स्टूडेंट, मैं kushal sharma। तो आज देखिए Class 9 में 8.2 एक्सरसाइज का हम क्वेश्चन नंबर 5 करने वाले हैं। क्या है इस क्वेश्चन में? In a Parallelogram A B C D, यहाँ हमें एक Parallelogram A B C D दिया गया है और इसमें E and F are the mid points of the side A B and C D respectively. तो देखिए ई जो है वो ए बी का मिड पॉइंट है और एफ जो है वो सी डी का मिड पॉइंट हमें दिया गया है। अब हमें प्रूव क्या करना है कि जो लाइन सेगमेंट ए एफ और ई सी होंगी वो Diagonal बी डी को ट्राइसेक्ट कर रही हैं। ट्राइसेक्ट का मतलब क्या है? 3 इक्वल पार्ट्स, है ना। जैसे बाइसेक्ट का मतलब होता है दो इक्वल पार्ट, उसी तरह से ट्राई तीन, ठीक है, तो ट्राइसेक्ट तीन हिस्सों में। तो अब ये क्या है, भाई देखो ये जो ए एफ लाइन है और जो ये सी ई लाइन है, ये दोनों ही मिलकर इस बी डी लाइन को कहीं ना कहीं मिल रहे हैं पी और क्यू पॉइंट पर। तो हमें ये दिखाना है भाई ये पी और क्यू पॉइंट ने इस पूरे बी डी को तीन इक्वल हिस्सों में बांट दिया, यानी कि हमें बी क्यू, पी क्यू और डी पी इन तीनों की लेंथ को इक्वल दिखाना है। तो चलिए ऐसा करते हैं, Parallelogram ऐसा फिगर एक बना लेते हैं, A B C D E and F P Q, ठीक है, छोटा सा ही बहुत है, ज़्यादा बड़ा क्या करेंगे, A B C D, A B का मिड पॉइंट कोई ई मान लेते हैं और सी डी का मिड पॉइंट कोई एफ। सो ए से एफ तक एक लाइन ड्रॉ की गई है और ई से सी तक एक लाइन ड्रॉ की गई है, ठीक है। अब बी डी एक Diagonal को ये ई और एफ कहाँ है, अच्छा सॉरी पी और क्यू है, पी और क्यू पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो अब हमारा टारगेट जो है ये बी क्यू, पी क्यू और डी पी को इक्वल दिखाना है। तो गिवन क्या है इसमें, फिफ्थ क्वेश्चन, गिवन जो है हमारे पास A B C D is a Parallelogram and E and F are mid points हैं किसके, of A B and C D respectively, है ना। ए बी और सी डी के, अ, मिड पॉइंट गिवन हो गए। अब ए एफ और सी ई इंटरसेक्ट कर रहे हैं बी डी को, चलिए वो कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें टू प्रूव, प्रूव क्या करना है कि A F and C E trisects B D. अब इसको ट्राइसेक्ट कैसे करेंगे वो हम दैट इज़ में दिखा देते हैं कि भाई बी क्यू की लेंथ, पी क्यू की लेंथ और डी पी की लेंथ ये आपस में हम इक्वल दिखाने वाले हैं, तो ऑब्वियस सी बात है बी से डी की जो लाइन होगी वो ट्राइसेक्ट हो जाएगी। ओके, सो प्रूफ स्टार्ट करते हैं। तो प्रूफ के लिए देखिए हम स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, हम स्टार्टिंग करने वाले हैं इस ए बी पी ट्रायंगल पर ही। ठीक है, कैसे हम इस ट्रायंगल के एक मिड पॉइंट को लेकर चल रहे हैं और वहाँ से एक लाइन पैरेलल अगर हम इसके दिखा दें, किसके, ए पी के पैरेलल दिखा दें, किसको, ई क्यू को, तो converse of mid point theorem लग जाएगी और वो लगेगी तो क्यू इस बी पी लाइन का, बी पी का, क्योंकि इस ट्रायंगल में तो बी पी लाइन आ रही है ना, तो इस बी पी लाइन का क्या हो जाएगा, क्यू मिड पॉइंट हो जाएगा। दैट मीन्स कि ये दोनों साइड आपस में इक्वल हो जाएंगी। ठीक है, फिर अपना टारगेट होगा नेक्स्ट ये वाला ट्रायंगल। अभी मैं पहले रफली बता रहा हूँ कि क्या करने वाले हैं। फिर इस ट्रायंगल में एफ आप नोटिस करो, देखो एक साइड का मिड पॉइंट है और इस एफ से एक B P, F P line बन रही है। इसको अगर हम इसके पैरेलल दिखा दें सी क्यू के, तो फिर से यहाँ पर भी कन्वर्स लग सकता है, converse of mid point theorem. तो उससे पी इस डी पी का क्या हो जाएगा, पी इस डी पी का मिड पॉइंट हो जाएगा। दैट मीन्स डी क्यू और पी क्यू इक्वल हो जाएंगे, जबकि पी क्यू तो आप बी क्यू के इक्वल दिखा के आए थे पहले ही। दैट मीन्स ये तीनों के तीनों आपस में इक्वल हो जाने वाली है। तो मेन यहाँ अब प्रॉब्लम कहाँ आने वाली है कि पहले हमें इन लाइन को इस आपस में पैरेलल दिखाना है और इन दोनों को आपस में पैरेलल दिखाना है। तो क्या इससे काम चल जाएगा अगर हम इस पूरी ए एफ को इस पूरी ई सी के पैरेलल दिखा दें, तो ऑब्वियस सी बात है उनके जो टुकड़े होंगे वो टुकड़े भी आपस में क्या होंगे, पैरेलल ही होंगे ना। तो देखिए क्या करने वाले हैं, इस पूरे Parallelogram से स्टार्ट करने वाले हैं। Since A B C D is a क्या है, Parallelogram है, देयरफॉर उसकी जो अपोजिट साइड होंगी ए बी और सी डी वो आपस में क्या होंगी, पैरेलल भी होंगी एंड आपस में इक्वल भी होंगी। एम आई राइट? बिल्कुल। तो अगर कोई दो लाइन पैरेलल है तो अगर हम उनका हाफ कर दें तो क्या वो पैरेलल नहीं रहेंगी? बिल्कुल, वो तब भी पैरेलल रहेंगी। इन द सेम वे अगर कोई दो लाइन इक्वल हैं और हम उनका हाफ कर दें तो क्या वो तब इक्वल नहीं रहेंगी? बिल्कुल रहेंगे भाई, चार चार के इक्वल है तो उनका जब अगर आप हाफ कर दोगे तो भी तो रिजल्ट इक्वल ही रहेगा ना, इक्वलिटी पे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा।
<clears throat> If things are equal then their half is also equal, हम पढ़ के आए हुए हैं फिफ्थ चैप्टर में, है ना। सो, अब हम इनको नेमिंग दे देते हैं। देखिए ए बी के हाफ में हम ए ई और ई बी कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन हमें ज़रूरत किसकी है, इस ए ई की। तो इसके हाफ में हम लिख देते हैं ए ई, ठीक है। और सी डी के हाफ में हम सी एफ और डी एफ कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन हमें सी एफ की ज़रूरत है, ठीक है। क्यों ज़रूरत है? क्योंकि हम एक्चुअल में इस हिस्से को क्या दिखाने वाले हैं, Parallelogram दिखाने वाले हैं। Parallelogram दिखा देंगे इस पूरे ए ई सी एफ Quadrilateral को, तो ऑटोमेटिकली अपोजिट साइड्स कैसी हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी ना। तो वही टारगेट है। तो देखिए सी डी के हाफ में हम क्या लिखने वाले हैं, सी एफ। तो इनका हाफ आपस में इक्वल और पैरेलल दोनों रहेगा, ठीक है। इसको बोल देते हैं वन। अब हम लेके चलते हैं इन Quadrilateral, कौन सा Quadrilateral, वही ए ई सी एफ जिसकी अभी बात कर रहे थे, ए ई सी एफ, है ना। चलिए इसको कॉपी कर लेता हूँ, बार बार आप हमें दिक्कत होनी है, यहाँ पेस्ट कर लेते हैं। सो देखिए इस Quadrilateral में हमने क्या दिखा दिया कि भाई in this quadrilateral A E is parallel to C F and A E is equal to C F. कहाँ से पता चला भाई, फ्रॉम वन से पता चला। तो हम बोल सकते हैं भाई देयरफॉर ए ई सी एफ क्या बन गया, इज ए Parallelogram बन गया। अब क्योंकि ये Parallelogram बन गया है तो ऑब्वियस सी बात है इसकी अपोजिट साइड ए एफ और सी ई ये आपस में कैसी होंगी, पैरेलल होंगी, बिल्कुल होंगी। अब पैरेलल हुई तो ऑब्वियस सी बात है इनके जो पार्टीशन होंगे, जैसे ए एफ का पार्टीशन ए पी और सी ई का पार्टीशन ई क्यू, ये भी आपस में कैसे होंगे, इक्वल होंगे। एंड फिर से ए एफ का एक छोटा सा पार्टीशन देखिए पी एफ, और सी ई का जो छोटा सा पार्टीशन है सी क्यू, ये भी, भी तो आपस में क्या होंगे, पैरेलल होंगे। इसको टू बोल देते हैं, बाद में हमें ज़रूरत पड़ेगी इनकी, ठीक है। अब आते हैं अपने मेन टारगेट पर। अब लेते हैं इन ट्राइंगल्स को, पहले ए बी पी ट्राइंगल को लेकर चलते हैं, इस ए बी पी ट्राइंगल को, ठीक है। इन ट्राइंगल ए बी पी देखिए E is a mid point of A B, कहाँ से पता चला, गिवन से पता चला। And E Q is parallel to A P, ये कहाँ से पता चला भाई, फ्रॉम टू से पता चला। तो यहाँ पे लग गई ना converse of mid point theorem, therefore by converse of mid point theorem, ये जो Q है वो क्या बन गई, Q is a mid point of किसकी, BP की। अब इसका मतलब क्या हुआ कि B से Q का डिस्टेंस और P से Q का डिस्टेंस आपस में इक्वल हुआ। इसको थ्री बोल दें, हमें ज़रूरत पड़ने वाली है, है ना। अब हम ऊपर वाले ट्रायंगल पर काम करने वाले हैं। कौन से ट्रायंगल पर, बी सी डी ट्रायंगल पर काम करने वाले हैं। <clears throat> तो देखिए in triangle B, sorry B नहीं, सी डी क्यू, इस ट्रायंगल पर, माय मिस्टेक, सी डी क्यू है ना, सी डी क्यू। अब इसमें देखिए एफ इज मिड पॉइंट है किसका, ऑफ सी डी का, एंड पी एफ पैरेलल है किसके, सी क्यू के। कहाँ से, ये देखिए फ्रॉम टू से, है ना, फ्रॉम टू से, और इसका रेफरेंस गिवन आ जाएगा। तो हम लग गए नहीं यहाँ पे फिर से converse of mid point theorem, converse of mid point theorem. तो ऑब्वियस सी बात है P क्या बन गया, इज ए मिड पॉइंट बन गया किसका, ऑफ डी क्यू का। तो इसका मतलब क्या हुआ कि D से P का डिस्टेंस और P से Q का डिस्टेंस आपस में कैसे हो गए, इक्वल हो गए। लेकिन अब ये देखो BQ PQ के इक्वल है और PQ किसी DP के इक्वल है, यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि भाई फ्रॉम थ्री एंड फोर से ये तीनों के तीनों ही आपस में क्या आ गए, इक्वल आ गए। और तीनों आपस में इक्वल आने का मतलब क्या हुआ, that is A F and C E क्या कर रहे हैं, ट्राइसेक्ट कर रहे हैं। किसको ट्राइसेक्ट कर रहे हैं, ट्राइसेक्ट बी डी को, Diagonal बी डी को, है ना। देखो हमें यही तो दिखाना था कि these two lines trisect the diagonal B D, है ना। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन जो है वो समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट होता है इससे रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। So please click the like button and share the video with your classmate. और अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe the channel. Thank you.